को राधे राधे, सबको जय श्री कृष्ण, सबको प्रणाम और राधे राधे। चलिए आज का जो वीडियो मैं आपके सामने लेके आया हूँ, वैसे तो बहुत टाइम टाइम हो गया है वीडियो बना नहीं पाया था, कुछ कार्यक्रम की वजह से चल रहे थे। तो आज मैं जो आपको वीडियो बताने जा रहा हूँ अपने घरेलू नुस्खों में, तो कृपया आप सभी से मेरा निवेदन है कि आप मेरे इस वीडियो को आप एंड तक पूरा देखें और पूरा लाभ लें, क्योंकि अभी गर्मी का समय चल रहा है और काफ़ी लोग घरेलू नुस्खे अपना के शरीर में क्या-क्या बीमारियां हैं उसके लिए उसको उपयोग में लेते हैं। तो चलिए ज़्यादा टाइम नहीं लेते हुए मैं आपको बहुत ही बढ़िया इलाज जो है बताने जा रहा हूँ। ये है नीम। वैसे तो आप सबने पहले ही जान चुके होंगे कि नीम क्या-क्या फ़ायदा करता है, आयुर्वेदिक में भी इसे बहुत ही अच्छा बताया है। तो आज जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो बहुत ही बढ़िया फ़ायदा करेगा। इसका क्या-क्या उपयोग है अपने बॉडी के लिए, शरीर के लिए। वैसे प्रकृति में इसका काफ़ी उपयोग अपन देखते हैं कि ये एकदम कार्बन डाइऑक्साइड ख़त्म करता है और ऑक्सीजन अपने को देता है। और जहाँ जहाँ भी वृक्ष होंगे वहाँ वहाँ अच्छी बारिश होती है, ये तो अपन सब जानते ही हैं। तो चलिए आज जो ये नीम का जो पत्ता है वो अपने बॉडी के लिए क्या कितना उपयोगी है उसके बारे में मैं आपको जानकारी दूंगा, ठीक है। तो आप कृपया मेरे इस वीडियो में बने रहिए। आपको कुछ नहीं करना, दो दो पत्ती आपको डेली खानी है सुबह मॉर्निंग में, और थोड़ा कड़वा लगे तो उस पर थोड़ा सा कुट पानी पी लेना है। तो वो नीम जो आप खाओगे वो क्या फ़ायदा करता है, अंदर बॉडी के अंदर जाएगा और सबसे पहला चीज़ जो करेगा फ़ायदा वो है ब्लड सर्कुलेशन क्लियर करेगा। यानी ब्लड अगर ख़राब है तो वो भी साफ़ करेगा, और अगर ब्लड साफ़ होगा तो आपकी मांसपेशियाँ अच्छा काम करेगी, आपको थकान अनुभव नहीं होगा, आप अच्छा परिश्रम कर सकेंगे, अच्छा काम कर सकेंगे। और ब्लड अगर अच्छा होगा तो आपकी बॉडी भी ज़्यादा अच्छी बनने लगेगी, ठीक है। तो नीम एक तो एक चीज़ ये करता है, दूसरा चीज़ करता है, अगर आप नीम की पत्ती डेली खाते हो तो आपके अंदर धीरे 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 जो भी कीटाणु है बॉडी के अंदर वो धीरे धीरे ख़त्म होने लगते हैं, और ये चीज़ें, ये जो नीम है वो आपके बॉडी में प्रवाहित होने लगता है इसका रस। और अगर आपको कोई भी जहरीली चीज़ भी काट लेवे, यानी कि अगर आपने साल दो साल तक भी अगर आपने इस नीम के पत्ते को डेली यूज़ किया तो आपको कोई जहरीली चीज़ भी अगर आपको काट ले तो आपको बिल्कुल जहर नहीं चढ़ेगा। इसमें आयुर्वेदिक में ये चीज़ भी बहुत बताया है। आगे और मैं आपको बता रहा हूँ कि नीम अगर किसी को खुजली ज़्यादा होती है, स्किन की प्रॉब्लम होती है और खुजली ज़्यादा होती है, तो उसके लिए भी मैं ये बहुत ही ज़्यादा उपयोगी है। आपको कुछ नहीं करना, थोड़ी दो चार पत्ते डंठल तोड़ के उसमें पत्ते को तोड़ के उसमें पानी में डाल देना है और उस उबले हुए हल्के गुनगुने पानी से आपको नहाना है। तो अगर आपको खुजली वाली प्रॉब्लम है, स्किन वाली प्रॉब्लम है तो भी अच्छा करेगा। और कभी-कभी देखते हैं कि गर्मी के मौसम में फुंसियाँ ज़्यादा होती है, आप सबको जानते ही हैं। इसका मैंने पहले भी आपको वीडियो बताया है और आज भी ये बता रहा हूँ। अगर किसी के ज़्यादा फुंसियाँ होती हो तो आपको क्या करना है, इन नीम के पत्तियों को अच्छा सा कूट के कूट के आपको क्या करना है, अच्छा सा कूट के इसका रस निकाल देना है और मुल्तानी मिट्टी में इसको आपको डालना है और रात को सोते समय उसके चेहरे के ऊपर आप उसको लगाना है। सप्ते दो सप्ते में अगर आप लगाओगे तो ये अंदर की गर्मी खींचेगा और आपके जो फुंसे हैं, आपके जो ये जो फोड़े बन रहे हैं गर्मी के कारण, वो भी ये ख़त्म कर देगा। ये आजमाया हुआ नुस्खा है, तो आप प्लीज़ इसको ज़रूर करें उपयोग में और आप फ़ायदा तो आप खुद देखेंगे जब आप करेंगे, ठीक है। ये चीज़ तो मैंने आपको बता दी। इसके अदरवाइज़ और क्या-क्या उपयोगी है मैं और आपको अच्छा सा बता देता हूँ कि अगर आपको रात को नींद नहीं आती है, बहुत समय आपको देखते हैं थकान के कारण भी नींद नहीं आती है, माइंड में टेंशन होती है तो भी नींद नहीं आती है, तो नीम वो भी फ़ायदा करता है। तो आपको क्या करना है, शाम को दो तीन पत्ते खा लेना है, पानी के साथ में उसको पी लेना है, तो आपको गारंटी से आपको नींद भी अच्छी आएगी, क्योंकि ये कार्बन ऑक्सीजन आपको भरपूर देता है, ये अपन जानते हैं। और ऑक्सीजन अगर भरपूर आएगी तो नींद तो वो है ही है कि अपने को अच्छी आने लगेगी, ठीक है। तो ये उपाय आप ज़रूर करें और आप फ़ायदा आप ज़रूर देखेंगे। चलिए और मैं आपको और अच्छा सा बता देता हूँ कि नीम अपने शरीर में और क्या फ़ायदा करता है। अगर किसी के फोड़ा हो रहा हो, किसी के गुमड़ा फोड़ा हो रहा हो, बड़ा हो रहा हो, उसमें वो ठीक नहीं हो रहा हो, तो उसको उसके क्या करना है, जो नीम होता है उसकी छाल होती है, उस छाल को अच्छा सा कूट के, बढ़िया बारीक कूट के हल्का सा उस पर ऑयल डाल के अगर उस फोड़े के जगह अगर आप लगाते हो तो मात्र दो या तीन दिन में आपको रिजल्ट देना स्टार्ट कर देगा, वो फोड़ा जड़ से ख़त्म कर देगा। ये भी आयुर्वेदिक में बहुत ही बढ़िया इलाज बताया है। तो किसी के फोड़ा हो जाता है, किसी के फुंसी हो जाती है, वो ठीक नहीं हो रहा, बड़ा हो जाता है, गांठ हो जाती है, फोड़ा हो जाता है, पक जाता है, वो ठीक नहीं हो रहा है, वो अपन डॉक्टर के पास जाते हैं, वो अपने को इलाज कराता है और अपन करते भी हैं तो वो ठीक है। लेकिन घरेलू इलाज में अगर पैसे भी नहीं लगे, ये फ़ायदा आप ज़रूर लेवें। आपको छाल को बढ़िया कूट के अच्छा सा चूर्ण बना के उसको आपको उस फोड़े के ऊपर डालनी है। अगर आप डालोगे और धीरे धीरे एक दो दिन में वो जहर बाहर निकाल देगा और धीरे धीरे सूख के वो जड़ से ख़त्म कर देगा और अच्छा कर देगा। ये आप ध्यान रखें। और आपको ये मैं बहुत बढ़िया चीज़ बता रहा हूँ, किसी के घाव हो जाता है शरीर पे, कभी चाकू से, कभी किसी से नुकीली चीज़ों से, अगर आपने बॉडी पे कहीं भी, भी घाव हो जाता है तो आपको क्या करना है, आपको ये जो नीम मैंने आपको बताया, इन पत्तियों को अच्छा सा कूट के उनका रस, हल्का रस को आपको उस घाव पे लगा देना है।
अगर आप लगाओगे तो एक दो दिन में वो घाव भी धीरे धीरे भरने लग जाएगा। तो आपको इतना बढ़िया मैंने आज ये नीम के जो उपयोगी तत्व है मैंने आपको बताए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरी रिक्वेस्ट है कि आप घरेलू उपयोगी में ये नीम ज़रूर उपयोग में लेवे, क्योंकि इससे इसमें कोई पैसा नहीं लग रहा है, इसमें कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। ये घरेलू नुस्खा है, अपन कभी भी कर सकते हैं जब भी आपका जी चाहे। और मैं तो यही सलाह दूंगा कि आप डेली नीम की पत्ती खाना स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि सबसे बहुत ही बढ़िया और चीज़ बता रहा हूँ, नीम जो है अगर आपको शुगर है तो भी कंट्रोल करेगी ये। ये मैं गारंटी से कहता हूँ। अगर आपने डेली दो दो तीन तीन पत्ते खाना स्टार्ट किया तो आपके जो शुगर है ना, तो वो शुगर भी ये जड़ से धीरे धीरे ख़त्म कर देगी। तो शुगर के लिए भी ये बहुत बढ़िया उपयोगी है। तो आज का वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और आज के लिए इतना ही। मेरा नेक्स्ट वीडियो बहुत जल्दी आएगा अच्छे तत्व के ऊपर और अच्छे तत्व के ऊपर। तो आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि आप आज का जो मैंने वीडियो आपको बताया ये आप उपयोग में ज़रूर लेवे। तो आज के लिए इतना ही। सबको पुनः राधे।